Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to the next video of Ready for Study. तो आज हम Class 6 की इंग्लिश की worksheet करने जा रहे हैं। ये आपकी इंग्लिश worksheet नंबर 25 है और इसकी डेट रहेगी 4 अक्टूबर 2021। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अपने टीचर का नाम लिखना है जो आपको इंग्लिश पढ़ाते हैं, ठीक है। तो देखो, आपको जैसा कि पता है, आपने अपनी प्रीवियस worksheet में क्या पढ़ा था, Proper Noun और Common Noun के बारे में पढ़ा था। दोनों काफ़ी हद तक सेम होती हैं, मतलब स्पेसिफिक किसी का नाम ही होता है, लेकिन एक डिफरेंस होता है। Proper Noun में स्पेसिफिकली किसी चीज़ के बारे में बताया जाता है और Common Noun में ना जनरली उस चीज़ के बारे में बताया जाता है। जैसे कि कोई भी कंट्री, तो यहाँ पर किसी एक स्पेसिफिक कंट्री का नाम तो नहीं आया ना, तो अगर कंट्री है तो वो एक Common Noun है, लेकिन अगर कोई स्पेसिफिक कंट्री का नाम बता रहा है कि Proper Noun होगा वो, जैसे कि इंडिया, ब्रिटेन, यूएसए, ये सब क्या है, प्रॉपर कंट्री का एक नाम है, तो ये एक आपकी Proper Noun हो जाएगी। और अगर मैं बोलूँगी सिर्फ कंट्री तो वो आपकी हो जाएगी Common Noun, ठीक है। तो अब जो अगला क्वेश्चन है आपका, इसमें बोला है now read the following passage carefully and underline the proper noun and circle the common noun. तो जो Proper Noun है उसको तो आपने अंडरलाइन करना है और जो Common Noun है ना उसको आपको सिर्फ एक सर्कल लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो भी Proper Noun होंगी मैं उसको हाईलाइटर से ऐसे हाईलाइट कर दूंगी और जो Common Noun होगी मैं उसको क्या करूंगी, उसको मैं ऐसे गोल सर्कल बना दूंगी इससे, ठीक है, ब्राउन कलर से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने पैराग्राफ को। माय नेम इज़ प्रियंका। तो प्रियंका किसी की लड़की का नाम है स्पेसिफिक, तो यहाँ पर ये है Proper Noun, ठीक है। तो ये आ गया आपका प्रियंका पे अंडरलाइन, ओके, आप यहाँ पर अंडरलाइन करिएगा। This is my classroom, ये मेरा क्लासरूम है। अब क्लासरूम कोई स्पेसिफिक क्लासरूम का नंबर तो नहीं बताया ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्लासरूम आपका Common Noun हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, क्लासरूम पे ऐसा सर्कल मारना है, ओके। नेक्स्ट है देयर आर 40 student. अब student का नाम तो नहीं बोला ना कि हाँ भाई ये वाला student, student में तो पूरा ग्रुप आ जाएगा, तो आपका ये student क्या है, आपका ये student है Common Noun, ठीक है। In my class Mrs Swati, Swati जो है वो क्या है, मिसेस स्वाति जो है इज माई क्लास टीचर। तो स्वाति जो नाम आ गया ना स्पेसिफिक, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका Proper Noun है। Mrs Swati is my class teacher, she teaches me English. अब देखो एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट का नाम आ गया इंग्लिश, ठीक है। फिर बोल रहा है सीमा, सीमा नाम है किसी का, Seema, Renu, Anuj and Preeti are my friends. तो ये आपके नाम हो गए, ये सब क्या है, ये आपके Proper Noun है। लेकिन जो फ्रेंड्स है, फ्रेंड्स में नाम तो नहीं बोला ना स्पेसिफिक यहाँ पे किसी का, तो फ्रेंड जो है आपका क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। और अगर फ्रेंड के नाम है तो वो आपके क्या हो जाएंगे, Proper Noun हो जाएंगे। और ये फ्रेंड क्या है, Common Noun हो जाएगा, ठीक है। देयर आर 20 डेस्क A black board, a map of India. अब इंडिया क्या है? एक स्पेसिफिक कंट्री का नाम है, तो ये इंडिया आपका है Proper Noun, ठीक है। इंडिया पे ऐसे आप कर दीजिएगा underline. A table, a chair, a many beautiful chairs in my class. I learn English. English subject का नाम है English, Hindi, mathematics, science and social science, ठीक है। ये जो वर्ड मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रही हूँ, संस्कृत भी, ये क्या करना है आपको यहाँ पे अंडरलाइन करना है, और जहाँ पे मैंने गोले मारे हैं वहाँ पे आपको भी गोला लगाना है, ठीक है। My classroom, I love my classroom, okay. तो बस इतना था आपका ये, ये वाला पोर्शन Common Noun और Proper Noun का। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है circle the following, circle the word which you can not touch, smell और टेस्ट, सी और हियर। अब देखो ऐसे सर्कल, ऐसे वर्ड को आपको सर्कल करना है जिसको आप देख नहीं सकते हो, ठीक है, स्मेल नहीं कर सकते हो, टच नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो देखो जॉय, जॉय मतलब होता है मज़ा करना, तो मज़ा तो आपको मज़ा आता है ना, ना तो आप इसको देख पाते हो ना ही आप इसको टेस्ट कर पाते हो, तो आपको सर्कल करना है जॉय को। बुक को आप देख पाते हो, पेन को भी देख नहीं पाते हो, बस आपको फील होता है वो, ठीक है, ना ही आप उसको टच कर पाते हैं, तो पेन पे आप कर गोला लगा देंगे। हॉर्स को तो आप, सॉरी हाउस को तो आप देख पाते हैं, सक्सेस को भी नहीं देख पाते आप। सक्सेस मतलब आप सक्सेस का एंजॉयमेंट करते हो, सक्सेस आप फील करते हो, तो सक्सेस करोगे। यहाँ पर दोबारा सक्सेस आ गया तो उसको दोबारा से आपने क्या करना है, अंडर सर्कल करना है। एंगर जो है ये भी आप एक तरीके की फील होती है, आप इसको भी देखते नहीं हो, बस आपको फील होती है ये, ठीक है, ना ही आप इसको टच कर पाते हो। ऑनेस्टी भी आप सिर्फ फील कर पाते हो, ना ही इसको टच कर पाते हो, ठीक है। तो ऑनेस्टी ये तीनों में सर्कल करना है। फ्लावर तो आप देख पाते हो, कार भी देख पाते हो, सच को भी नहीं देख पाते आप, सच को सिर्फ आप महसूस करते हो, तो ये ट्रूथ में आपको करना है। चाइल्डहुड भी आप अपने बचपन में आप सिर्फ इसको महसूस करते हैं, इसको ना आप टच कर सकते हैं, ठीक है। जॉय तो हो ही गया है, और बाकी फ्रेंडशिप भी आपका है, फील करते हैं इसको, तो फ्रेंडशिप पे भी आपको क्या करना है, सर्कल लगाना है, ओके। अगला क्वेश्चन है, अगला आपको ना एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होती हैं, ठीक है। Abstract noun is a noun which we can not see, वो नाउन जिसको आप देख नहीं सकते हो, टेस्ट नहीं कर सकते हो, स्मेल नहीं कर सकते हो, और ना ही सुन, सुन सकते हो, ना ही टच कर सकते हो, उसे बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाने के लिए आपको क्या कौन कौन से वर्ड ऐड करने चाहिए, I T Y, M E N T, N E S, ship, hood, dom, ism, शन, ये आपके क्या होते हैं, इन वर्ड्स को यूज़ करके ना आप अपने नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन में बदल सकते हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ना ये सफिक्स इस्तेमाल करके ऐसे वर्ड्स बनाने हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगी आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट नाउन को जो है करना है, ऐड करके लिखना है। Child plus hood, childhood, childhood माने बचपन, फ्रेंडशिप मतलब दोस्ती, काइंडनेस मतलब दया की भावना, ठीक है। डेवलपमेंट का मतलब होता है कोई भी चीज़ विकास करना। अब देखो डेवलपमेंट या डेवलपमेंट में दोनों में डिफरेंस क्या है, डेवलपमेंट कोई वर्ड नहीं होता है, डेवलपमेंट आप उसको गलत प्रोनाउंस करते हैं, डेवलपमेंट होता है, ठीक है। क्या होता है, डेवलपमेंट।
हीरोइज्म मतलब हीरो बनना, एजुकेशन मतलब शिक्षा, किंगडम मतलब साम्राज्य और क्यूरियस मतलब बहुत ज़्यादा उत्सुक होना किसी चीज़ के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इन सफिक्स का इस्तेमाल करके कुछ वर्ड्स बनाने थे, वो मैंने यहाँ पे टेबल दे दी है, आप इसको डायरेक्ट कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। I T Y से चैरिटी, जेनरोसिटी, चैरिटी का मतलब होता है दान देना, जेनरोसिटी का मतलब नम्रता, मतलब प्यार से किसी के साथ व्यवहार करना। नेस से बनाना है तो हैप्पीनेस मतलब खुशी, लोनलीनेस मतलब अकेलापन, हुड मतलब चाइल्डहुड मतलब बचपन और नेबरहुड मतलब पड़ोसी, ठीक है। इज्म मतलब सोशलिज्म, कम्युनलिज्म, फासिस, फासिज्म, ठीक है। मेंट इंजॉयमेंट, अमेजमेंट, ठीक है। शिप से हो जाएगा आपका रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप, डॉम से फ्रीडम, विशडम, ठीक है। टी आई ओ एन से आपके बन जाएंगे रिस्टोरेशन, रिलैक्सेशन, ठीक है। तो देखो अगर आपको कोई और वर्ड्स भी पता है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे भी बताना, ठीक है। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करना, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताना। और अगर आपको कोई सजेशन देना है तो, तो you are most welcome, comment section में आप मुझे सजेशन दे सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। बेल आइकन को जरूर दबा लेना क्योंकि मैं रोज़ आपके लिए आपकी क्लास की इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आती रहती हूँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.